panchayat chunav panchayat chunav 2020 की तैयारी शुरू हो गई है। ये चुनाव अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में हो जाने चाहिए थे, पर कोरोना बीमारी के चलते हुए ये चुनाव 2021 में कराने की घोषणा कर दी गई है। 16 सितंबर से वोटर लिस्ट तैयार करने के निर्देश भी दे दिए गए हैं, जो बीएलओ के माध्यम से कराए जाएँगे। 2021 में यदि चुनाव हो रहे हैं तो ये फरवरी फरवरी के पहले सप्ताह में हो सकते हैं। पूर्व प्रत्याशी अपनी तैयारी करते रहें। फरवरी माह 2021 के पहले सप्ताह में ये चुनाव हो सकते हैं। और आपको मैं बता दूँ, two child policy, two child policy यदि लागू हो रही है तो पूर्व प्रत्याशी मत घबराएँ। यदि वो उत्तराखंड की तर्ज पे लागू करते हैं तो पूर्व प्रत्याशी चुनाव लड़ सकते हैं। मेरा वीडियो देखते रहें, आगे मैं बताऊंगा। और आपको पेपर कटिंग भी मैं भेज रहा हूं, देखते रहिए, घबराएं मत। पूर्व प्रत्याशी चुनाव लड़ सकते हैं यदि उत्तराखंड की तर्ज पर टू-चाइल्ड पॉलिसी लागू हुई तो। मत घबराएं, पूर्व प्रत्याशी चुनाव लड़ने के लिए तैयार रहें। बीजेपी के सांसद बीजेपी के सांसद और केंद्रीय राज्य मंत्री संजीव बालियान ने बीते दिनों उत्तर प्रदेश की सरकार से अपील की थी कि panchayat chunav में उन लोगों को ना लड़ने दिया जाए जिनके दो से ज़्यादा बच्चे हैं। इसके लिए उन्होंने उत्तराखंड के नियमों का भी जिक्र किया था। संजीव बालियान ने यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ को एक चिट्ठी भी लिखी थी। चिट्ठी में उन्होंने लिखा था कि हमारे प्रदेश को जनसंख्या नियंत्रण अभियान शुरू करना चाहिए। आगामी panchayat chunav में आगामी उत्तराखंड राज्य की तरह ही दो से अधिक बच्चे होने की स्थिति में किसी को भी चुनाव लड़ने का अधिकार ना मिले। जिस पे विचार चल रहा है ये लागू भी हो सकती है और नहीं भी लागू हो सकती है। पूर्व प्रत्याशी मत घबराएं, अगर टू-चाइल्ड पॉलिसी लागू भी होती है तो नियमों को ध्यान दें, वो चुनाव लड़ सकते हैं। जानकारी के मुताबिक उत्तराखंड की त्रिवेंद्र सिंह रावत सरकार ने जुलाई 2019 में उत्तराखंड पंचायती राज कानून 2016 में संशोधन किया था। सरकार ने नियम बनाया कि जिनको दो से ज़्यादा बच्चे हैं वो panchayat chunav लड़ने के लिए अयोग्य माने जाएंगे। इसके बाद कुछ कांग्रेसी नेताओं ने सरकार के कदम के खिलाफ हाई कोर्ट में चुनौती दे दी थी। इस पर कोर्ट ने दो बच्चों की शर्त में समय सीमा तय कर दी। फैसले में कहा कि 25 जुलाई 2019 के बाद दो बच्चे पैदा होने की दशा में ये नियम लागू होगा। 25 जुलाई 2019 से पहले के तीन या अधिक बच्चे वाले दावेदार चुनाव लड़ने के पात्र हैं, यानी घबराने की कोई आवश्यकता नहीं। अगर 2019 से पहले के तीन या अधिक बच्चे हैं तो आप चुनाव लड़ सकते हैं। 2019 के बाद अगर आपके तीन या तीन से अधिक या दो से अधिक बच्चे हैं तो आप चुनाव नहीं लड़ सकते। इसलिए 2019 के पहले जो प्रत्याशी थे जिनके तीन या चार बच्चे हैं, वो घबराएं मत, वो चुनाव लड़ने के पूरे हकदार हैं, वो चुनाव लड़ सकते हैं, घबराने की कोई आवश्यकता नहीं। आप अपनी तैयारी करिए, मेहनत करिए और चुनाव लड़ने के लिए तैयार रहिए।
इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नीचे दिए गए हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि हमारी वीडियोस की जानकारी आपको आपके नोटिफिकेशंस में मिलती रहे।